हेलो एवरीवन, अगर आप एक नए क्रिएटर हैं, आपके लिए पांच ऐसी टिप्स लेकर आया हूं कि आपके चैनल पर ये पांचों टिप्स बहुत वर्किंग होंगी और आपका चैनल बहुत तेजी से आगे बढ़ेगा। एंड मैं आपको ये भी बता दूं, इन पांचों टिप्स को सीखने के बाद आप थोड़ा सा स्टेप आगे बढ़ जाओगे अपने यूट्यूब के करियर में। आपको क्या काम करना होगा, इस वीडियो को पूरी देखनी होगी। इस वीडियो में आपको थंबनेल बनाने के लिए कलर कॉम्बिनेशन क्या रखना चाहिए वो भी बताऊंगा और आपको डिटेल में बताऊंगा कि एनालिटिक्स कैसे देखते हैं। आपको ये भी वीडियो में बताऊंगा कि टैग, डिस्क्रिप्शन बाय डिफॉल्ट ये सब सेटिंग कैसे करना होता है। एंड आपको ये भी बताऊंगा आपका चैनल अगर सर्च में नहीं आता तो कैसे लेकर आएंगे। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि आपने अपने चैनल को क्रिएट कर लिया, बना लिया, अब आपको किसी को भेजना है ये चैनल। अब आप अपने दोस्त को भेज रहे हैं लेकिन आप नाम बता रहे हैं कि इस चैनल को Technical Prabhaker नाम से सर्च कर लेना। जैसे उसने सर्च किया चैनल तो सर्च में आया नहीं, अब वो करे तो करे क्या, आपको भी ये समझ में नहीं आता मेरा चैनल सर्च में क्यों नहीं आता। चैनल सर्च में लाने के लिए एक सेटिंग करनी होती है, मैं आपको बता देता हूं कंप्यूटर स्क्रीन पर चलकर। ये आप देखिए, मैंने अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर ओपन कर रखा है। अब यहां पर मैं लिखता हूं यूट्यूब। यूट्यूब लिखने के बाद आपके सामने यहां पर अभी दिख जाएगा प्रॉपर तरीके से, मैं सारी सेटिंग बता दूंगा। यूट्यूब सेटिंग पर आइए। यूट्यूब सेटिंग पर आने के बाद आपको आगे की डिटेल में बताता हूं। सारी डिटेल बहुत स्टेप बाय स्टेप समझ लीजिएगा, क्योंकि आपको चैनल अपना सर्च में लाना है, एक बार के अंदर प्रॉब्लम ना हो, इस वजह से मैं आपको सारी डिटेल बताता हूं। सबसे पहले आप अपने सेटिंग में डैशबोर्ड पर आ जाना, इस तरीके से एनालिटिक्स ओपन होगा। सेटिंग वाले ऑप्शन पर आना। सेटिंग वाले ऑप्शन पर आने के बाद आपको आना है चैनल पर, और चैनल पर आने के बाद ये जो ऑप्शन दिख रहा है यहां पर आप देख लीजिए, ये जो ऑप्शन है, ये सारे ऑप्शन यहां पर आपको अपने कीवर्ड लिख देने हैं अपने चैनल के। सिर्फ यहां पर अपने चैनल का कीवर्ड लिखोगे, उसके बाद जब आप यूट्यूब ओपन करोगे, यहां पर मैं यूट्यूब लिखता हूं, यहां पर अब मैं सर्च करता हूं यूट्यूब। यूट्यूब मैंने सर्च किया, अब यहां पर मैं लिखता हूं tech Indian support, Indian support, ये मैंने सर्च किया, टेक इंडियन सपोर्ट लिखा, और आप देख सकते हैं मेरा चैनल सबसे ऊपर आ रहा है और मेरी वीडियो भी आ रही है। दोनों चीजें कैसे आती है मैं आपको एक चीज तो बता दिया कि चैनल सर्च में लाने के लिए आपको क्या काम करना है, दूसरा भी बता देता हूं आपको, अगर आपका चैनल सर्च में आता है लेकिन वीडियो सर्च में नहीं आती तो उसके लिए आपको एक काम करना होगा। बाय डिफॉल्ट, जैसा कि मैंने अभी स्टार्टिंग में आपको बताया, बाय डिफॉल्ट आपको कुछ सेटिंग करनी होगी। बाय डिफॉल्ट सेटिंग करने के लिए यहां पर आपको एक ऑप्शन दिखता है अपलोड डिफॉल्ट का। यह ऑप्शन जो होता है अपलोड डिफॉल्ट का, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहां पर आपको दो चीजें दिख जाएंगी, आपका टाइटल और आपका डिस्क्रिप्शन। जो चीजें यहां पर आप लिख दोगे हमेशा लिखी रहेंगी, जब भी आप वीडियो अपलोड करोगे ये लिखा हुआ ही दिखेगा, इस पे चेंजेस नहीं आएगा, इस बात को ध्यान रखना। तो यहां पर हमें क्या लिखना है मैं आपको बताता हूं। देखो यहां पर जो लिखा हुआ है मैं आपको बता देता हूं, डिस्क्रिप्शन में आपको ऐसे ही लिख देना, welcome to tech Indian support, welcome to अपने चैनल का नाम आप डाल देना, ठीक है, मैंने अपने चैनल का नाम डाल रखा है। प्लस टाइटल में टेक इंडियन सपोर्ट लिख देना। जब भी कोई टाइटल लिखोगे तो टेक इंडियन सपोर्ट लास्ट में आएगा, स्टार्टिंग में उस वीडियो का टाइटल लिख देना, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और जैसे मैं आपको बता दूं फॉर एग्जांपल कैसे लिखोगे, जैसे मैंने यहां पर लिख रखा है, देखो यहां पर क्या लिख रखा है, how to appeal for monetization 2023, how to monetize YouTube channel tech Indian support. अब आपको दिखाता हूं फॉर एग्जांपल कैसे ये वर्क करता है। देखो यहां पर इसको क्या करूंगा, कॉपी करूंगा, ये, ये कॉपी किया अब यहां पर हम पेस्ट करेंगे, पेस्ट कर दिया। अब यहां पर आगे क्लिक करता हूं, देखो यहां पर क्लिक करते ही सबसे ऊपर मेरी वीडियो आ रही है। वीडियो क्यों आ रही है? क्योंकि मैंने एक अच्छा सा बढ़िया सा टाइटल लिखा है। अब जो टाइटल लिखा है, इस टाइटल को सर्च कहां से किया था, टाइटल लिखने के लिए मैंने कीवर्ड कहां से निकाले थे, आइए जी आपको वो भी बता देते हैं, क्योंकि टाइटल के लिए कीवर्ड तो जरूरी होता है और कीवर्ड के लिए मैं आपको यहां पर बताता हूं कुछ चीजें समझने के लिए। यहां पर आपको एक काम करना होगा, एक कीवर्ड लिखना होगा। यहां पर वाईटी कीवर्ड, वाईटी कीवर्ड लिखकर सर्च करना। जैसे ही आप यहां पर वाईटी कीवर्ड लिखकर टूल पर आओगे, इस तरीके से एक ऑप्शन खुल जाएगा। यहां पर बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं, मैं आपको दिखा दूं। यहां पर बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं, एक गूगल का आ रहा है, एक यहां पर यूट्यूब आ रहा है, यहां पर बिंग आ रहा है, यहां पर अमेज़न आ रहा है, यहां पर ईबे आ रहा है, और ये आ रहा है app store, Google Play Store, Instagram, सारी चीजें आ रही है ना। तो अब एक काम करेंगे, हम सारी चीजों को एक काम करेंगे कि भैया इस पर हम किसी पर क्लिक नहीं करेंगे, हम सिर्फ एक पर क्लिक करेंगे। किस पर क्लिक कर रहे हैं? ये जो लिखा है यूट्यूब, हम सिर्फ इस पर क्लिक करेंगे। ओके, तो इस पर हम क्लिक करने के बाद यहां पर हम टाइप करेंगे, जैसे how to monetize reusedcontent, ये मैंने लिखा, सर्च कर दिया, आपके सामने सर्च पर क्लिक कर दिया। अभी ये वेरीफाई कर रहा है कि वेरीफाई करने के बाद अभी ये बहुत सारा टैग हमें देगा, टैग और टाइटल। ये टाइटल जो देता है मैं आपको बता दूं, यहीं से हम टाइटल लिखते हैं। एक तो ये हो गया हमारा सारा आइटम, देख लो ये सारे आ गए। अब ऊपर यहां पर क्लिक करो सबसे ऊपर वाले पर और सबको कर लो यहां पर क्लिक करके कॉपी। ये हमने कॉपी कर लिया ना। कॉपी करने के बाद आपको एक काम करना होगा, नोटपैड ओपन करना होगा अपने मोबाइल में या कंप्यूटर पर, फिर पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद दोबारा से इसे कॉपी कर लेना। कॉपी करने के बाद फिर आपको आना है अपने वीडियो में और वहां पर ऊपर ऐसे लिख देना है। देखो ऐसे जैसे डिस्क्रिप्शन में लिखा जाता है ना, योर सर्चेबल कीवर्ड, ये लिखा मैंने ना, इसी टाइप का आपको लिखना है योर सर्चेबल कीवर्ड। ये मैं दिखा देता हूं, ये देखो योर सर्चेबल कीवर्ड, ये लिखना है आपको, ऐसे ही लिख देना। और लिखने के बाद योर सर्चेबल कीवर्ड लिखने के बाद नीचे वो सारे कीवर्ड पेस्ट कर देना जो मैंने अभी आपको बताए हुए हैं। ठीक है जी, ये तो आपको समझ में आ गया होगा, आई थिंक अब प्रॉपर आपको पता चल गया होगा कि टाइटल कहां से लोगे। लेकिन अब टाइटल तो आपको मिल जाएगा, टाइटल सर्च कर लोगे, लेकिन कुछ आपको उसमें टाइटल ना मिले जहां पर मैंने बताया, तो आपको एक ऑप्शन और होना चाहिए, वो ऑप्शन मैं आपको बता देता हूं। तो यहां पर अब हम एक काम करेंगे, यहां पर लिखते हैं how to monetize reusedcontent, ये मैंने लिखकर छोड़ दिया ना। अब ये जितने नीचे वाले आ रहे हैं, ये चारों, ये चारों को कॉपी कर लूंगा एक एक करके, इन चारों को कॉपी करूंगा प्लस एक को ऐसे क्लिक करके ओपन करूंगा। यहां पर जैसे ही क्लिक करके ओपन करूंगा, यहां पर बहुत सारे लोगों की वीडियो दिख जाएंगी। ठीक है, इस पर मेरी वीडियो यहां पर आ रही है, आप देख सकते हैं, और भी बहुत सारी वीडियो मेरी नीचे भी दिखेंगी, ये भी वीडियो देख सकते हैं, ये भी मेरी वीडियो आ रही है। तो यहां पर वीडियो आ रही है, ये वीडियो मेरी आ रही है, आप देख सकते हैं। तो ये जो वीडियो आती है, इन वीडियो को फिर मैं क्या करूंगा, इन वीडियो पर देखूंगा, इनके यहां पर जो टैग लिखा है ये वाले, ये टाइटल जो लिखे हैं ना, इस टाइटल को मैं कॉपी करूंगा, इस टाइटल को तीन चार लोगों का कॉपी कर लूंगा, फिर उस टाइटल को मैं अच्छे से लिखूंगा, दो तीन टाइटल को मिक्स करके फिर वीडियो मेरी रेडी हो जाएगी टाइटल के लिए। ठीक है जी, अब आपको वीडियो में अपने लगाने के लिए चाहिए होता है टैग, राइट। टैग कैसे लगाओगे मैं आपको दिखाता हूं मेरे भाई, क्योंकि आपके वीडियो जब व्यूज लाना है ज्यादा टैग लगाना चाहिए। टैग लगाने के लिए नीचे आप आओगे, यहां पर देखो ये टैग लगाना है, ज्यादा टैग नहीं थोड़ा सा लगा दोगे, लेकिन टैग लगाना जरूरी है। अब टैग लगाने के लिए बहुत सारे लोग एक एक घंटे दो दो घंटे लगाते हैं, आपको एक एक घंटे दो दो घंटे लगाने की जरूरत नहीं है। क्यों, मैं आपको बताता हूं। काम एक वेबसाइट ओपन करनी है, यहां पर ओपन करिए रैपिड, रैपिड टैग्स, जो मैं यूज करता हूं, रैपिड टैग डॉट आई ओ, ये वेबसाइट मैं यूज करता हूं। अब यहां पर सिर्फ कुछ मत लिखो, reusedcontent लिख, जिस टॉपिक पर वीडियो आप बना रहे हो कंटेंट ये लिख दिया, सर्च पर क्लिक कर, दैट्स इट. आपके यहां पर सारा टैग आ चुका है, इसे सिर्फ कॉपी करना है, ले जाकर आपको इसमें पेस्ट कर देना है अपने टैग में, और कुछ भी नहीं करना है। आपको क्या पता चला अभी तक? टैग पता चल गया, टाइटल पता चल गया, आपको डिटेल में मैंने बता दिए हैं। अब मैं आपको बता देता हूं, चैनल सर्च में लाना पता चल गया, डिफॉल्ट पता चल गया, डिफॉल्ट कैसे करते हैं। अब आगे जो मैंने आपसे बात की थी वो भी मैं आपको बता दूं, एनालिटिक्स चेक करना बताऊंगा। एनालिटिक्स चेक करना बहुत ज्यादा जरूरी है। आपके पास मोबाइल है ना, तो मोबाइल में डेस्कटॉप साइट पर ओपन कर लेना और एनालिटिक्स कैसे चेक करते हैं मैं आपको बताता हूं किसी भी वीडियो का। तो ये वीडियो है मेरी, इस वीडियो पर मैंने एनालिटिक्स ओपन कर रखा है आपके सामने। अब यहां पर क्या होता है, मैं अपने वीडियो का पहले ओवरव्यू देखता हूं। मेरी वीडियो पर जो ओवरव्यू है यहां पर आप देख सकते हो 11,800 व्यूज आए हैं, इस पर 709 घंटे का वॉच टाइम मुझे मिला है सिर्फ एक वीडियो। 241 लोगों ने सब्सक्राइब किया सिर्फ ये वीडियो। अब उसके बाद रीच पर क्लिक करते हैं। रीच पर क्लिक करने के बाद इस वीडियो का जो रीच गया है वो 1,61,000 लोगों तक गया है और उस पर 11,000 लोगों ने क्लिक किया है। यानी कि मिस्टेक मैं कहां कर रहा हूं, मेरे थंबनेल में हो सकता है कमी हो या फिर वीडियो के अंदर, क्योंकि 1,61,000 लोगों के सामने ऐसे दिखा है तब 11,000 लोगों ने क्लिक किया है, तो ये बहुत कम है। 5.5% का क्लिक इंप्रेशन है, क्लिक थ्रू रेट ये होना चाहिए 10-15% अगर आ जाए बहुत बढ़िया बात है, लेकिन अगर 5% से नीचे जाता है तो दिक्कत नहीं लेना है, ठीक ठाक है, लेकिन ज्यादा हो तो बहुत अच्छी बात, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। प्लस आपको यहां पर यह देखना है आपकी वीडियो सर्च में जा रही है, ब्राउजर में जा रही है, अदर फीचर कहां जा रही है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहां पर आपको यह पता चलता है आपका ब्राउजर फीचर में कितना जा रहा है और अदर फीचर में कितना जा रहा है, सर्च में कितना जा रहा है। अगर आपका सजेस्टेड ब्राउजर और अदर फीचर तीनों में ज्यादा जा रहे हैं तो आप समझ जाना आपका कंटेंट अच्छा चल रहा है, वीडियो आपकी अच्छी परफॉर्म कर रही है, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है जी। अब आपको हम आगे डिस्कस करते बताते हैं। इंगेजमेंट हमारी, हमें पता है हमारी वीडियो पर वॉच टाइम कितना है, व्यूज कितना आ रहा है, एवरेज में कितना आ रहा है, ये सारी चीजें यहां पर दिखती हैं, जो कि हमें स्टार्टिंग में नहीं देखना है, हमें स्टार्टिंग स्टेज में जो देखना है वो मैंने आपको बता दिया। अब उसके बाद हमारी ऑडियंस, बहुत इंपॉर्टेंट रोल है ऑडियंस का कि पता होना चाहिए किस एज ग्रुप के लोग हमारी वीडियो ज्यादा देखते हैं। ये जब पता रहेगा तो हम उसी एज ग्रुप के लिए वीडियो अच्छे से बना पाएंगे। तो आइए मैं दिखाता हूं। यहां पर आप देखें मेल 96% मेल देखते हैं, प्लस एज ग्रुप है 18 से 24 और 25 से 34, ये दो एज ग्रुप के लोग मेरी इस वीडियो, इस टाइप की वीडियो ज्यादा देखते हैं। तो इस टाइप के एज ग्रुप वालों के लिए ही मैं ज्यादा वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि मेरे चैनल पर इस टाइप के ही लोग ज्यादा देर तक वीडियो देखते हैं, राइट। ये चीज हमें समझ में आती है। अब हम बात कर लेते हैं मेरे प्यारे दोस्तों एक और सेटिंग के बारे में, जो सेटिंग हमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल हमारे वीडियो में करती है, वो है ये, आपको थंबनेल बनाने में कलर कॉम्बिनेशन क्या रखना है। हमेशा आप ध्यान रखिए, कभी भी अगर आप सॉलिड कलर यूज करते हैं, सॉलिड कलर मैं आपको बता दूं सॉलिड कलर क्या होता है ये जान लो, अपने मोबाइल से बनाओ या किसी से, ये है ग्रेडियंट कलर, इधर डार्क इधर लाइट। हमेशा ग्रेडियंट अगर डाल रहे हो तो लेफ्ट साइड में लाइट होता है और आपके राइट साइड में डार्क होता है, ये ध्यान रखना अगर ग्रेडियंट यूज करते हो। अब मान लो मैं यहां पर सॉलिड कलर यूज करूंगा, रेड हमेशा यूज करूंगा, रेड मान लो रेड यूज करता हूं तो रेड के ऊपर हमेशा आपको दो तीन कलर में ही सिर्फ लिखना है। वो कलर क्या है मैं आपको बता देता हूं, कलर कॉम्बिनेशन बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि आपको पता होना चाहिए। ये देखिए अब इसी कलर पे मैं यहां पर अगर इन केस इस पर मैं लिख देता हूं, यहां पर देखो, यहां पर इस कलर को मैं कर देता हूं, मान लो इस कलर में कर देता हूं, अभी आपको पता चल जाएगा। आप देखो दिख रहा है ये आंखों पे चुभ रहा है, ठीक है, तो आंखों पे हमें नहीं चुभाना है। मान लो इसी पर ये कलर डाल देता हूं, मान लो यहां पर मैं इस ये कलर छोड़ के ये कलर डाल देता हूं, देखो अभी देखना ये दिख रहा है नहीं दिख रहा है। बहुत लोग क्या करते हैं, इस कलर को ले लेंगे उसके पीछे आउटलाइन डाल देंगे, वो बड़ा गंदा सा लगता है, प्रोफेशनल नहीं लगता my dear. जैसे बहुत लोग ऐसे कर देते हैं। ये सब चीजें इस टाइप की बहुत कम करो, कोशिश करो, करो ही मत। और बहुत लोग तो अजीबोगरीब कर देंगे, दोनों चीजें डार्क डार्क कर देंगे। मतलब अगर बैकग्राउंड डार्क है तो टेक्स्ट तो लाइट रखो ना लाइट कलर में, लेकिन वो टेक्स्ट को भी डार्क कलर में कर देंगे, गलत है, ऐसा नहीं करना। प्लस अब आपको बता दूं कि आप यूट्यूब पर ये भी सर्च कर सकते हैं, मैं आपको यहां पर दिखा देता हूं। ये इस टाइप के आप सर्चिंग कर सकते हैं। सर्चिंग क्या कर सकते हैं, देखो यहां पर dark gradient colour background thumbnail, यहां पर आप देखिए dark gradient colour background thumbnail, ये अगर आप सर्च करते हो तो ये मानकर चलिए आप कि आपको बहुत सारे थंबनेल के लिए ग्रेडियंट मिल जाएंगे। जैसे ये ग्रेडियंट बहुत लोग यूज करते हैं, इस टाइप का ग्रेडियंट यूज करते हैं, इस टाइप का यूज करते हैं। यहां पर आप लिख सकते हो grunge, grunge background for thumbnail, grunge की स्पेलिंग शायद गलत लिखी, अभी सही आ जाएगा, इस टाइप का आ जाएगा। अगर आप यहीं पर लिखते हो डॉटेड बैकग्राउंड फॉर थंबनेल, इस टाइप से यहां पर देख सकते हो, इस टाइप से सारी चीजें आ जाएंगी। तो आपको मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद ये था कि हर एक एंगल से समझाऊं। पांच चीजें मैंने बताने के लिए बोला था, आपको पांचों चीजें बताई है। सबसे पहले आपको बताया चैनल सर्च में लाने के लिए, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज बता दूं क्योंकि मैं नोट डाउन करके बनाया आज वीडियो। चैनल सर्च में लाओ, दूसरा बताया डिफॉल्ट सेटिंग कैसे करना, तीसरा बताया टैग टाइटल की वेबसाइट, चौथा बताया एनालिटिक्स, पांचवा आपको बता दिया थंबनेल। ये पांच जानकारी जो मैंने आपको दी है एज ए न्यू क्रिएटर आपके लिए बहुत हेल्प करने वाली है। दोस्तों अगर आपका यूट्यूब पर चैनल मोनेटाइज नहीं हो रहा है, आप किसी भी कारणवश परेशान हैं, खास तौर पर reusedcontent से, तो आप हमारी मेंबरशिप ले सकते हैं। मेंबरशिप लेने के लिए सामने आपको इंस्टाग्राम की आईडी दिख रही है, इस आईडी पर आपको मैसेज करना होगा, वीडियो कॉल करना होगा और लिखना होगा I want to paid membership. मैं आपको वीडियो कॉल करके आपको मेंबरशिप प्रोवाइड करूंगा एंड आपके चैनल को भी मोनेटाइज कराऊंगा, जैसे बहुत सारे लोगों का चैनल हमने मोनेटाइज कराया है। मिलता हूं कल एक नई वीडियो में। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। Thank you very much, thank you.